आज घ्यान दिन है भाई, I'm very happy और TPA RS लूप तेरा भी घंटा बजा दिया, Rhoid Sharma ने आपना लुट गई, आपना लुट गई, शाहिद की आपना लुट गई इन्हें डूप के मर जाना चाहिए, इन्हें शरम नी करना चाहिए, शरम होटा लव से इन्हें डूप के मड़ जाना चाहिए और बाबर आजम को तो सबसे पहले निकालना चाहिए जो आज पाकिस्तान टीम ने दी है और मेरा दुबाग रब कर दी है आप लोग उने बाई आम नहीं मांते इसको दुबारा कराओ अपहए है जाअट लेकिन शेंफूल डिफीड ना खाड़े के सिड्यम के इंदर जय शरी राम, जय शरी राम, जय शरी राम के नारे लगँ और बकाईधा स्पीकर पर चलाया गया अपाकिस्तान का बाप है तीवी यार क्या अने है जो भी भाइंग रहे हैं वह बाहर हुआज है अगर ये कहा जाए कुछ कम नहीं होगा बलके जलील अलफाज भी ये डिजर्व नहीं करते कुटे की तरह मारा है भैसाब एंदाबाद में रोइट शर्मा ने नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह से पाकिस्तान की टीम को हिटमैन यानी रोइट सर्मा ने पूरी तरह से तबाह और बरबाद कर दिया वहीं आपको बता दें कि ये पाकिस्तान वाले बाते कर रहे थे कि हम भारत को वहमदाबाद में हराएंगे लेक ये पाकिस्तान वाले बाते करते हैं कि हम भारत को अराएंगे और भाई विखारियों पता चल गया कि बाप कौन होता है यह क्रिकेट के लिए यह आपने इसे क्रिकेट करते हैं एक सो नवे पर लोगों को हम लोगों का मजा उड़बार है आप लोग शरम आनी चाहिए आपको लिए तो बैस्ट है हर दफा इंडिया बैस्ट होता है इंडिया से यह अलग ही डर जाते हैं और बोखन पर इंडिया को चेज कर पाइंश वर्लिक उमीद कर दिया इन लोगों हर बार हमारा टाइम वेस्ट होता है हर बार इंसे उमीदे लगाते हैं और सिव उटरसील और शहर घर पर बेचय रहता है पूरे पाकिसान ने उमीद लगाई हुई थी कि हम 30-35 साल बाद आज इंडिया से जी जाएंगे वर्लकमे पर आज फिर हार गए हैं हमारा हर बार ऐसा ही होता है पाकिसान टीम ने बिल्कुल ना उमीद कर दिया है ना इन लोगों में कुछ भी नहीं है एक बाबर और इजवान से थोड़ी बहुत उमीद होती है वह भी हमारी उमीदों पर पूरा नहीं उतर रहा है हमें लगता है अब टीम को चेंज होना चाहिए नए पिलियर्स को मौका मिलना चाहिए नए पिलियर्स आए हमारी इज़त होनी चाहिए डीम चाहिए घंट आइए आइज करेंगे चाहिए वन फिफ्टी टू बेटू कुछ बादा इंडिए अठाट इस नांसर्ट पे छे नंटे गंटे देख गया है और बैटिंग इडिया ने कोनी भी जल्दी यह उट हो गया था इंडिया के हर नंबर पे मैश मिनर खिलने आपका इंडिया ने पाकिस्तान की नहीं गाई यह 191 एक शक्तानी मारा रहोई चर्मा ने शेहिंशा फ्रीदी को इसके दूसरे वर की पहली पर इसमार के उनका घरूर तोड़ा है बिल्कुल सह सब्सक्राइब करें लेकिन जैसे यह आगे आते इंडिया के सामने तो बहुत है इसके लावा इन पर प्रेशर भी काफी जाए क्योंके वहां पे सब इंडिया स्पोर्टर्स हैं वह उनके मुलख में खेलने के लिए गये हैं शुटराना जो बाते का रहा था कियामदाबाद में इसी क्रियेट होगी इस्टी रिपीट हुई है क्रियेट नहीं हुई तर्फ शरम करो शरम करो बापर राजम के 50 में हुश होने वालो रोज़ छर्मा ने न लिए प्र उसने 50 के बाद भी निंग खेलिया बापर राजम कि अपना बचाश तो का रिया था गिजञ preview करने तो डूट हो गया रोव जितना पूसक्र निए कि 코 else inpity को जिता है कि पकयों कि फट्र से अ presentia & मेड ऑजा दिया है इंद्या ने अरद्ल एक अडा भजा दिया है मेरे गंतेक in शर्म करो लिटरली शर्म करो आपको ये शर्म नहीं आती कि आप इनको गारे बिठाओ यार नहीं कहना आपने वर्ल्ड का अगर ये कहा जाए कुछ कम नहीं होगा बलके जलील अलफाज भी ये डिजर्व नहीं करते कुटे की तरह मारा है भाई साब एमदाबाद में रोइट शर्मा ने पाकिस्तानी बालर्स को अगर ये कहा जाए कुछ गलत नहीं होगा और जब पाकिस्तानी टीम बड़े सवेरे सवेरे जाए मैच हार के मू निकाले हुए बाहर आ चुकी है और इंडिया की टीम ने बड़े अराम के साथ जाए मैच जीत लिया है यार अकल नाम की कुछ चीज होती है सेंस नाम की कुछ चीज होती है इन अकल के अंदू में वो ही नहीं है इनको तरीका ही नहीं है खेलने का ये गली महले में भी खेलने के काबिल नहीं है और इनको आपने उठा के जा वर्ल्ड कप में इंडिया जैसी बड़ी टीम के सामने डाल दी है 191 पे पाकिस्तान आल आउट और 155 पे जा वो दो आउट होते हैं और 191 पे सारे के सारे आउट 36 स्कोर के अंदर पाकिस्तान के 8 खलाडी आउट हो जाते हैं यार यह कैसे हो सकता है कि आपके 36 स्कोर के अंदर आठ खलाडी आउट हो रहे हैं जिट मैं ने बता दिया है कि पाकिस्तान को वह ऐसा रगड लगाएगा अधर रगड़ा लगाएगा पापर आदम गंटे निपाल के लाब देश्टों करने वाले इतन अपना पचास कार गया जब टीन का पचास करने दर पहुट हो गया लिट्रली याई दिल से दुख हो रहा है आज मुझे दिल से दुख हो रहा है मेरा दिल से मुझे दुख हो रहा है ना विराट कुली से बड़ा प्यार करता हूं मेरा विराट कुली फ्याबर प्ले रहा है लेकिन आज यो पाकिस्तान किया मुझे उसमें बड़ा दुख है दिल रो रहा है यार दिल रो रहा है काल 152 पे 2 190 पे सारी टीम ऊउट मतलब 5-10 मिट में आपने मैं कहता हूं हर चीजी बदल दία है और बालिंग में कोई मैं कहता हूं फाइट ही नजर नहीं आई वो शहीन है प्यले वर में छोके खा रहा है असन अली है चक्के घा रहा है वो टेबी है एक वर में चोदा घा रहा है जी हाँ दोस्तों जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि किस तरह से ए पाकिस्तानी मीडिया अपने ही प्लेरों के ऊपर काफी जादा भड़क रही है और हो क्यों नहीं क्योंकि ये पाकिस्तान वाले बाते करते हैं कि हमारे पास नंबर वन बल्लेबाज है हमारे पास नंबर वन गेदबाजी है लेकिन जिस तरह से इन पाकिस्तानी बल्लेबाजी और गेदबाजी की धजियां उड़ाई है हमारे भारती प्लेरों ने इन पाकिस्तानियों को देखकर ऐसा लग रहा था कि ये पाकिस्तान वाले क्या करके आये हैं वहीं ये पाकिस्तान वाले पहले बड़ी-बड़ी बाते कर रहते कि हम भारत को एहमदाबाद में हराएंगे लेकिन जिस तरह से भारती बल्लेबाजी हुई है खास करके हिटमैन यानि रोहिस सर्वा ने इन पाकिस्तानियों को पूरी तरह से तबाव और बरबाद करके रख दिया वहीं ये केवल बाते करते हैं कि हम नंबर वन टीम हैं हम ए हैं ओ हैं लेकिन जिस तरह से भारती टीम इन पाकिस्तानियों को तबा किया है ये पाकिस्तान वाले कभी नहीं सोच सकते हैं वहीं ये पाकिस्तानी मीडिया भी बाते करती थी कि हम भारती टीम को आसानी से हरा देंगे एहमदाबाद में क्योंकि इन पाकिस्तानियों को लगता था कि हम भारत को हराना काफी जादा आसान है लेकिन जिस तरह से एहमदाबाद में इन पाकिस्तानी भिखारियों को कुटाई हो रही थी उसको देखकर ऐसा लग रहा था कि भारती टीम ने मतलब क्या कर दिया है इन पाकिस्तानीों के साथ वहीं ये बाते करते हैं केवल वहीं जिस तरह से हिटमैन रोहिस सर्मा ने क्या साथ लगाया है और क्या हारिस राउप को छक्के लगा रहे थे हिटमैन यानि रोहिस सर्मा ने आपने तो देखा ही होगा वहीं आपको बता दें कि साइन साफ रीदी को भी हिट मैन ने नहीं छोड़ा जिस तरह से छक्के लॉंगाम के ऊपर से मार रहे थे हिट मैन यानि रोहिस सर्मा उसको देखकर ऐसा लग रहा था कि ये मतलब साड़े 300 बनाए होते पाकिस्तान वाले तब भारत आसानी से चेस कर जाता लेकिन ये पाकिस्तान वाले केवल बाते ही करते हैं वहीं जिस तरह से भारती मतलब इस्टेडियम में भारतीयों का कुतना ज़्यादा क्राउड था उसको देखकर ऐसा लग रहा था कि मतलब जनसंक्या का पूरी तरह से सेलाब आया है एहमदाबाद में और पाकिस्तान वाले पहले बाते करते थे कि हम एहमदाबाद में जब भारत को हराएंगे तो भारत वाले कहां जाएंगे अपना मूँ छुपाकर और बिखारियों कहां जाओगे चुपाकर मूँ बड़ी बड़ी बाते करते थे कि हम भारत को हराएंगे कहां जाओगे मूँ छुपाकर ये तो बतादो लेकिन ये पाकिस्तानी मीडिया है पाकिस्तानी मीडिया मतलब बदल जाती है पल भर में बदल जाती है और क्या आपको कैसा लगा आज का मैज देखकर हमें अपनी राय कॉमेंट में जरूर बताईएगा और साथी हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलते हैं किसी अन्न वीडियो में तब तक के लिए जैहिन बंदे मातरा